Assalamualaikum welcome to student tube आज की इस लेक्टर में chapter 10 information handling exercise 10.4 question number 4 का part 2 है हमारे पास आज y is equal to 115, 108, 95, 118, 130, 114, 116 and 120 यहाँ पर भी हमें various find करना है सबसे पहले हमने यहाँ पर y की value लिखनी है then y का square निकालना है तो 115, 108, 95, 118, 130, 114, 116, 120 यहाँ पर है यह total ठीक है अब 115 का square हो जाएगा 1325, 1325, 11664, 9025, 13924, 16900, 114 का हो जाएगा 12996 फिर है 13456 और देन 120 का हो जाएगा 14400 टोटल है इनका 916 और y square का टोटल है हमारे पास 105590 फॉर्मुला अप्लाइ करना है हमें अब सो वेरियंस का फॉर्मुला होता है समिशन पहले question जो था part 1 उसमें x लिखा था क्योंकि question में x दिया वा था यहाँ पर y है तो y लिखेंगे y square upon n minus summation of y upon n का whole square तो यहाँ पर हमने summation of y square डाले यानिके 105590 upon total observation है हमारे पास 8 minus summation of y है हमारे पास 916 upon 8 और उपर square so यहाँ पा इनको divide किया तो आगया हमारे पास 13198.75 minus 916 divided by 8 so आया 114.5 114.5 और उपर square so 13198.75 minus 114.5 का square नकालना है 114.5 so हमारे पास आंसर है 13110.25 13110.25 और इनको आपस में minus हिया था हमारे पास आया 88.5 variance का answer तो यह था आज का question वीडियो अगर helpful रहा हो तो आपने से करना है like share channel पे new है subscribe किया बगर मच जाएगा and for more you can visit our website www.studenttube.info Allah Hafiz झाएई जाएई आपसास आपस आपस करना है